सो हम जो अगर मेलिग्नेंट हाइपरथर्मिया की बात करें ना तो ये पहला लफ्ज हो गया कॉल फॉर हेल्प, डिक्लेयर आपने बताया है, स्टॉप कर दें मशीन को, आप वेपर फ्री कर दें, resuscitation, management and evaluation will go side by side. ठीक है, तो जैसे कि हम लोगों ने अभी डिस्कस किया कि इसके अंदर रैनोडीन रिसेप्टर की प्रॉब्लम है, अनकंट्रोल्ड ट्रिगर, ट्रिगर आमतौर पे क्या क्या होता है ट्रिगर?
Volatile agent, succinylcholine,
ठीक है, अच्छा अब यहीं पर ये आपसे आपको पता होना चाहिए वोलेटाइल एजेंट्स और सक्स के अलावा आपको इसमें डिफरेंशियल डायग्नोसिस में क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं?
neuroleptic malignant syndrome, serotonin syndrome,
एनएमएस, एक एनएमएस हो गया और एक और भी वो किंग डिबोरो, मुझे तो नाम भी नहीं याद रहता उसका, आप लोगों को वो नाम याद होना चाहिए, टिंग किंग डिबोरो समथिंग इस तरह करके नाम होता है, मुझे याद नहीं है, आपको शायद याद हो, आपने अभी पढ़ा है। फिर उसके बाद एक और कंडीशन होती है सेरोटोनिन सिंड्रोम।
serotonin.
ठीक है, फिर उसके बाद क्या क्योंकि इसमें सीओ टू बढ़ रहा होता है ना, तो क्या एग्जॉस्टेड सोडा लाइम में भी हो सकता है? मतलब बेसिकली हमने सिर्फ डिफरेंशियल डिफरेंशियल के अंदर ना बहुत जो आ, आस पास की सारी, सारी चीज़ों को आप कर सकते हैं।
Uh, yes,
अगर कोई जो है वो जो वन यूनी डायरेक्शनल वाल्व की प्रॉब्लम हो तो उसकी वजह से भी हो सकता है।
expiratory valve malfunction.
जी ठीक है, वो मतलब जो वाल्व की प्रॉब्लम उसकी वजह से भी हो सकता है। फिर उसके अलावा कोई जितने भी हीट के डिसऑर्डर्स हैं ना, हीट डिसऑर्डर्स, वो भी आपके दिमाग में होने चाहिए। ठीक है, जिसके अंदर एक मेटाबॉलिक में एक एक चीज हम मिस कर गए, मेटाबॉलिक में कौन सी चीज होती है जिसके अंदर इस तरह की पिक्चर हो सकती है?
Sir thyroid Storm हो सकता है।
Thyrotoxic.
थायराइड स्टॉर्म। ठीक है, थायराइड स्टॉर्म में हो सकती है। जो ये सेरोटोनिन सिंड्रोम होता है या एनएमएस होता है, इसकी भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए कि ये कैसे होता है। और जो एक चीज रिएक्शन होता है, जो एमएओ इनहिबिटर्स होते हैं ले रहे होते हैं ना पेशेंट, उनके साथ भी इंटरेक्शन होती है, उसकी वजह से भी ये होता है। तो जो हीट के डिसऑर्डर्स होते हैं ना, उसमें हीट स्ट्रोक होता है, ठीक है, तो उसके अंदर भी डिहाइड्रेशन, मतलब बेसिकली आपके डिफरेंशियल के अंदर कोई भी प्रॉब्लम जिसके अंदर हाइपर हाइपर मेटाबॉलिक हो रही है तो वो आपका होना चाहिए। तो वो आपसे यहाँ पर आपसे वो क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं। और इवन याद रखो कि एमसीक्यू के अंदर ज़रूरी नहीं है कि वो आपसे मेलिग्नेंट हाइपरथर्मिया ही पूछ रहे हो, ठीक है, या यस बिल्कुल ठीक है, सेप्सिस भी हो सकता है, सेप्सिस भी हो सकता है, उसकी पिक्चर इतनी एक्यूट नहीं होगी, लेकिन बहरहाल आपके डिफरेंशियल डायग्नोसिस में आप बता सकते हैं। सेप्सिस के जो एक्यूट फेज होगी उसके अंदर हाइपर मेटाबॉलिक फेज होती है, उसके अंदर कार्डियक आउटपुट भी ज़्यादा होता है, उसके अंदर तो वो आपको एक पिक्चर मिल सकती है। तो एक आप जहन में रखें कि जब भी आप कोई भी इवन, क्योंकि आप लोग जो इस वक्त कुछ वाइवे वाले आए हैं, कुछ एमसीक्यू वाले भी हैं, तो आप लोगों की पिक आपका अप्रोच वही होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद अब आपकी एबीसी, एबीसी का आंसर आप लोग जब भी देते हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि एयरवे का क्या मतलब है, ब्रीदिंग का क्या मतलब है, ठीक है, और सर्कुलेशन का क्या मतलब है, क्योंकि वहाँ पर एग्जाम में आपको ये एक ही डिफ़ॉल्ट आंसर आप याद कर लें और आप वहाँ पर उसमें उसको सारों को आप आपका वो आंसर कवर कर सकते हैं, ठीक है।
दुकान मंगा बना।
तो इसके अंदर मैलिग्नेंट हाइपरथर्मिया के रेफरेंस से अगर हम करें तो एयरवे ब्रीदिंग सर्कुलेशन में क्या कुछ आएगा? एक तो हमने कह दिया कि हमने उसको हंड्रेड परसेंट ऑक्सीजन कर दी और वेपर फ्री कर दिया, ठीक है। और इसके अलावा कोई चीज़ आएगी? अच्छा सर, ब्रीदिंग में क्या होगा, सर्कुलेशन में क्या होगा, सर्कुलेशन में क्या करेंगे, डी में क्या करेंगे?
सर्कुलेशन में टेम्परेचर कंट्रोल मेजर्स के लिए कोल्ड सलाइन और इस तरह।
कोल्ड सेलाइन की इरिगेशन करेंगे। मतलब बेसिकली जो ये डी के अंदर आपने एनजी और आपका फोलीज, ठीक है, और आपकी स्पंजिंग, ठीक है। तो आपने कोल्ड सेलाइन से आप उसको कोल्ड सेलाइन से मतलब बेसिकली उसको एक्सपोज करके उसको हर तरह से, और यहाँ पर जो लिखा भी होता है एमसीक्यूज में भी लिखा होता है कि एस्पिरिन नहीं देनी होती थायराइड क्राइसिस में, ठीक है, और आपने जो है ना वो पैरासीटामोल दे सकते हैं। यहाँ पर यहाँ का मेरे ख्याल से एस्पिरिन से कोई ताल्लुक नहीं है मेलिग्नेंट हाइपरथर्मिया का, लेकिन क्योंकि आपको उस वक्त नहीं पता एग्जैक्टली क्या है, हो सकता है कुछ पेशेंट उसकी क्या उसको कहते हैं, आपके आपके पास एक क्लियर उसकी होगी पिक्चर होगी, लेकिन आप को ये ये इस बात का पता होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, अब अब आप अब आप अगला बताइए कि इसमें इन्वेस्टिगेशंस क्या करवाएंगे इस टाइम पर आपको। ए, ए, मैं, हाँ वेरी गुड, एबीजीज हो गया, और एबीजीज के अंदर specific एक और चीज, मतलब एबीजीज के अंदर लैक्टेट का रोल आएगा, ठीक है, बाइकार्ब का रोल आएगा, ठीक है।
ABGs, electrolytes,
फिर उसके बाद इसके अलावा कोई चीज?
electrolytes, electrolytes,
जी,
electrolytes,
electrolytes, very good. कौन सा एसिडोसिस में कौन सा इलेक्ट्रोलाइट बढ़ जाता है जो कि फैटल एरिथमियाज कर सकता है?
potassium,
potassium, ठीक है। और उसके अलावा जो है इसमें क्योंकि बहुत ज़्यादा जब मसल की एक्टिविटी होती है तो एक ब्लड में कौन सी चीज़ बढ़ती है?
CPK
CPK और वो जो होता है ना सीपीके, और उसके बाद ये जो होता है ना वो मायोग्लोबिन, ठीक है। तो वो मायोग्लोबिन से फिर आपका मतलब बेसिकली रैप्डोमायोलाइसिस वाली पिक्चर होती है ना, रैप्डोमायोलाइसिस, रैप्डोमायोलाइसिस, ठीक है। तो रैप्डोमायोलाइसिस से एक्यूट रीनल फेलियर हो सकता है, ठीक है। तो बेसिकली ये एक उसकी ब्रॉड पिक्चर है। आप उसको ट्रिगरिंग एजेंट आपने बंद कर दिया, आपने उसका टेम्परेचर को कंट्रोल किया, आपने जो है, एक मिनट प्लीज, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? मैं शायद डिस्कनेक्ट हो गया था। डेंट्रोलिन, ठीक है, डेंट्रोलिन की कितनी डोज होती है
two point five mg per kg.
और अप टू कितनी?
Two to two
जी,
two to two point five and then we will repeat again
up to ten milligram पर।
ten mg per ten milligram.
Ten M.
ये इसको ना याद रखने का एक तरीका उस जमाने में हम लोगों ने किया था कि जो वो होता है ना, जो लोग लिपिड होता है वो होता है one point five M L पर के जी, ठीक है। इसकी डोज कम होती है लेकिन मैक्सिमम इसकी अप टू फिफ्टीन होती है, ठीक है, फिफ्टीन एम एल पर के जी। और जो ये होता है ना, इसकी डोज ज़्यादा होती है लेकिन मैक्सिमम इसकी कम होती है, ठीक है। फिर वो आपसे पूछ सकते हैं डेंट्रोलिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या होता है। ये वो कैल्शियम की रिलीज को रोकता है, ठीक है ना। और इसके अलावा जो डेंट्रोलिन है वो पता नहीं ऑरेंज कलर के पाउडर में होता है, और इसको फिर मेरे ख्याल डेक्सट्रोज में बनाते हैं, ये पता होना चाहिए, मुझे याद नहीं है इस वक्त, लेकिन आपको ये
Sterile water, sterile water,
जी स्टीराइल वाटर में करते हैं, ऑरेंज कलर का पाउडर होता है ना।
sterile sterile water में, और एक वाइल जो है वो ट्वेंटी मिलीग्राम की है। तो for an adult you will need approximately nine to ten vials and there should be a separate person dedicated to constitute the dantrolene.
ji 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 ठीक है। अच्छा, अब इसके मैं अब आपसे एक्स्ट्रा वो क्वेश्चन ये पूछ सकते हैं कि डेंट्रोलिन और कौन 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 सी कंडीशंस में दिया जा सकता है।
मेरा बेड इधर पिलो रखते हैं ना, पिलो को लेता हूँ। हाँ।
N NMS
एक तो हो गया MH हो गया, थायराइड क्राइसिस हो गया, ठीक है, उसके बाद tetanus, tetanus और कोई भी ऐसी जिसमें कॉन्ट्रैक्चर्स हों, ठीक है।
NM
तो बेसिकली इवन ये ओरल भी दी जाती है फॉर सम I think जो जो मायोटोनियाज होते हैं ना, तो उसके लिए भी ये यूज होती है। बहरहाल ये कि ये that is maximum they can ask you about malignant hyperthermia.
ठीक है। अच्छा, अब
एनएमएस में भी देते हैं sir, neuro neuroleptic malignant syndrome में भी देते हैं।
बिल्कुल ठीक है, एनएमएस में भी देते हैं। ठीक है। अच्छा, इसके बारे में वो आपसे वो एक और क्वेश्चन पूछते हैं, वो कैफीन कॉन्ट्रैक्चर पता नहीं टेस्ट होता है। ठीक है। और इसकी मसल बायोप्सी होती है। अच्छा, उसके बाद एक और आपसे एमसीक्यू वो सॉरी वाइवे के रेफरेंस से क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि एक पेशेंट है, दो तरह से हो सकता है कि एक तो ये कि पहले एमएच हुआ और वो दोबारा किसी केस के लिए आ गया तो अब क्या करना है, और किसी का फैमिली मेंबर में किसी को एमएच हुआ है, ठीक है, तो उसको आपने कैसे डील करना है। तो उसके लिए आप बेसिक बात याद रखें कि आपने फैमिली को काउंसिल तो करना ही करना है, साथ आपने वो टीवा रीजनल, ठीक है, अ, इन ये दो चीज़ों के ऊपर आपने अ, रखना है, ठीक है ना। एम आई राइट जीशान? और इसके अलावा बेसिक बातें डिस्कस कर ली हैं।
सर जो पेशेंट जिसकी अपना एमएच की हिस्ट्री है उसको तो डेफिनेटली टीवा या रीजनल पे रखेंगे।
जी
अगर फैमिली मेंबर है तो हमें ये पता नहीं है ना कि पेशेंट का अपना है कि नहीं है एमएच, तो उसके लिए आइडियली स्पीकिंग, मतलब हम एग्जाम में तो आइडियल बातें करते हैं, तो वो ये है कि उसको कैफीन वो वाला टेस्ट करें, मसल मसल बायोप्सी वाला कॉन्ट्रैक्चर टेस्ट, और अगर वो नहीं अवेलेबल या नहीं है तो फिर डेफिनेटली टीवा रीजनल की तरफ जाएंगे।
जी, उसको प्री ऑपरेटिव उसको जी, और to be on safe side अगर आप अगर आप एग्जाम के अंदर आप ये भी उनको कह देना कि कह देंगे कि because if if in our setup we are not able to rule out, ठीक है, तो हम we we can go for vapour free anaesthesia, यानी कि आप उसको टीवा दे सकते हैं। ये ये एग्जाम के अंदर ये सेफ आंसर होगा, ठीक है। जाहिर बात है अगर वो कोई एमसीक्यू उन्होंने कमबख्तों ने ऐसा किसी किसी सोर्स से बनाया है तो फिर उसकी मैं कोई गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन एटलीस्ट वाइवे के अंदर आप सेफ आंसर दे सकते हैं कि अगर आपको कोई डाउट है तो आप you you will not go for it, ठीक है। आप चांस नहीं लेंगे कि आप उसको एक्सपोज करें और फिर आपको पता चले कि इसको है या नहीं, या तो प्रॉपरली रूल आउट हो जाए, अदरवाइज फिर आप उसको टीवा ओरिजिनल पे चले जाएंगे, ठीक है। अच्छा, अब आप लोगों में से कोई और वाइवा कैंडिडेट है? साजिद तो खामोश हुआ हुआ है, ये मुझे इकरा नजर आ गई है। इकरा मैडम आप कुछ बोलेंगी? डॉक्टर इकरा सलीम।
जी सर, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। आपने आपका वाइवा है ना?
जी सर।
अब आपने कल जो टॉपिक सर से पढ़े ना, मैं वो उन्हीं का ही सवाल पूछता हूँ कि सर सर से पढ़ने के बाद आप आंसर दे रही हैं या नहीं। कल सर ने आप लोगों से एक सवाल वहां पे जब वो सीडीएच के बारे में बातें हो रही थी तो सर ने सीडीएच के बारे में पूछा था कि इसमें प्रॉब्लम्स क्या होती हैं, तो मैं यही क्वेश्चन आपसे पूछा हूँ कि what are the problems in the baby with congenital diaphragmatic hernia, क्या प्रॉब्लम्स होती हैं?
सर बेसिक सर इसकी पैथोफिजियोलॉजी में क्योंकि पल्मोनरी हाइपोप्लेसिया से स्टार्ट होता है पल्मोनरी हाइपरटेंशन होती है बेसिकली वहाँ पे।
ए, एक सेकेंड, पल्मोनरी हाइपोप्लेसिया, ठीक है। क्या आप इसको डिफ्रेंशिएट कर सकती हैं पल्मोनरी हाइपोप्लेसिया और पल्मोनरी हाइपरटेंशन? क्या ये दोनों एक चीज है?
नहीं सर हाइपोप्लेसिया की वजह से पल्मोनरी हाइपरटेंशन होती है।
Exactly exactly. तो वहां पर सब लोग हाइपरटेंशन हाइपरटेंशन कर रहे थे, हाइपोप्लेसिया वहां पर किसी मैं मैंने जहां तक सुना था हाइपोप्लेसिया नहीं कोई बोल रहा था, क्योंकि देखें इसके अंदर है प्रॉब्लम क्या है। इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जिस जगह पे बेचारे मासूम फूलों ने लंग्स ने बनना है वहां पे पकड़, वहां पे इंटेस्टाइन्स पहुंची हुई है, ठीक है। तो जो लंग्स को प्रेशर इफेक्ट की वजह से एल्वोलाई डेवलप नहीं हो रहे, तो that is the the problem. तो एक्चुअली हम वहां पर एक्चुअल प्रॉब्लम जो है पल्मोनरी हाइपरटेंशन तो हो रही हो रही है, यहाँ पर तो फिजिकल प्रॉब्लम है ना कि वहां पर एल्वोलाई के अंदर सरफेक्टेंट वाला इशू है, ठीक है।
जी
उसके अंदर और सरफेस टेंशन इतनी ज्यादा है कि अगर आपने उसको थोड़ा सा वेंटिलेट, ना सिर्फ उसके अंदर वैस्कुलर प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, तो ये जो वैस्कुलर प्रॉब्लम के लिए तो आप पल्मोनरी हाइपरटेंशन बोलेंगे, यहाँ पर तो डेवलपमेंटल प्रॉब्लम है with reference to physical development of alveoli, ठीक है। तो ये वहां पर आपने loud and clear, loud and clear बोलना है।
ji sir.
जहां तक कल मैं जब सर आप लोगों की क्लास सुन रहा था तो आप लोग एल्वोलाई का जिक्र नहीं कर रहे थे। एल्वोलाई is more important, बाकी चीजों में पल्मोनरी हाइपरटेंशन तो पचहत्तर चीजों में डेवलप होती है ना, यहाँ पर तो एल्वोलाई की प्रॉब्लम है। पल्मोनरी हाइपरटेंशन को तो आप दवाइयों से ठीक कर सकते हैं, क्या यहाँ पर सिर्फ दवाइयों से ये ये वाली प्रॉब्लम ठीक हो सकती है?
नहीं सर।
नहीं हो सकती, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर प्रैक्टिकली जो है ना, क्योंकि मैंने तो दो साल कार्डियक एनेस्थीसिया में काम किया है, तो वहां पर प्रैक्टिकली एक्मो के बगैर या इंक्यूबेटर के बगैर ये बच्चे सर्जरी के काबिल होते ही नहीं है प्रैक्टिकली ना। पाकिस्तान में तो ये इतनी जिन जिन लोगों ने चिल्ड्रन हॉस्पिटल में काम किया है सिर्फ उन लोगों ने ये चीज़ें देखी होंगी। तो प्रैक्टिकली आप याद रखें कि आपने उनको, अगर वो आपसे ये आपसे सी डी एच का सवाल आ जाता है ना, तो आप उनको प्रैक्टिकल बताइए कि because we have limited experience of this conducting this case, but इसके अंदर इशू ये है, ये आप उनको इशू बता दीजिए और उसके बाद कहें कि हमारा होगा कि जब तक इसकी लंग की मैचुरेशन नहीं होगी we can not go for surgery, ठीक है। अब लंग की मैचुरेशन के लिए या तो लंग प्रोटेक्टिव स्ट्रेटजीज के जरिए आप उसको आ, उसको वेंटिलेट करें, जैसे कि सर ने सारी आप लोगों को बता दी थी कि आप क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते, उसको प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन कर देंगे। वहां पर सर ने, अब मुझे नहीं पता, जहां तक मुझे याद पड़ता है आप लोगों में से किसी ने बोला भी था वहां पर परमिसिव हाइपर कैपनिया, लेकिन सर ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया था। I am not sure कि मैं गलत, मेरा कॉन्सेप्ट या है या कोई आप लोगों में से करेक्ट कर सकता है। परमिसिव हाइपर कैपनिया का मतलब ये होता है, आप असल में पता है प्रॉब्लम क्या होती है, आप लोग ज्यादा इंपॉर्टेंट बात के बजाय जो खूबसूरत पार्टी पार्टी वेयर लफ्ज होता है ना वो आप लोग बोल देते हैं। यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात क्या, परमिसिव हाइपर कैपनिया या प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन है?
Pressure control ventilation.
तो फिर ये परमिसिव हाइपर कैपनिया बोलेंगे क्यों पहले, कि अगर कोई एग्जामिनर के दिमाग में ये नहीं है, क्योंकि ये कंट्रोवर्शियल है, समझ आई? ये ये जब मुझे जितना याद है, जितने साल पहले अगर मैंने कभी पढ़ा था, तो परमिसिव हाइपर कैपनिया का लफ्ज पहले नहीं बोलना, ठीक है। आप ये कह सकते हैं कि हमने प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन करनी है और हमने एल्वोलाई को बहुत ज्यादा ओवर इन्फ्लेट नहीं करना क्योंकि उसमें न्यूमोथोरेक्स हो जाएगा। तो वो जब न्यूमो जब लंग्स ही फट जाएंगे तो वो कहाँ का सीओ टू और कहाँ की ऑक्सीजन। जब आप अचीव कर रहे हैं तो उस टाइम पर आप you you may you may have to allow high high CO two, ठीक है, यानी कि आप प्रेशर्स को लिमिट करें। और एक्चुअली यही बिल्कुल सेम एआरडीएस में भी यही होता है, ठीक है, एआरडीएस का भी यही सेम थ्योरी है कि आपने उसको इतनी नहीं करनी कि उसके सीओ टू को नॉर्मलाइज करने के लिए आप उसके पकड़ के एल्वोलाई को फाड़ दें, ठीक है। तो ये कुछ असल में पता है, देखें, याद रखें, किताबों के सफ़ों को ना रिप्रोड्यूस करें, अकल इस्तेमाल करें। जब आप अकल इस्तेमाल करेंगे, अभी आपसे मैंने जब सवाल पूछा है तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है ना, तो वहां पर लोगों के मुंह से क्यों परमिसिव हाइपर कैपनिया निकल रहा था? तो कोई एग्जामिनर जिसके दिमाग में ये बात नहीं है वो आप लोगों को फेल कर देगा इस बात, ठीक है। I I hope you got it. दूसरा इसके अंदर इंपॉर्टेंट बात ये है कि जब भी एक कंजेनिटल एनॉमली होगी तो you have to rule out other congenital anomalies, ठीक है।
जी सर।
तो इसके अंदर टॉफ भी हो सकता है, इसके अंदर हार्ट की भी हो सकती हैं, ठीक है। और आप बोल दें कि भाई आपको नहीं पता एग्जैक्टली ना, तो आप वो वेटर और वेक्टरल वाला भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। आमतौर पे सीडीएच के साथ ये नहीं होता, लेकिन बहरहाल ये कि आप उनको कह दें कि whenever there is one congenital anomaly, तो हमने बाकी कंजेनिटल एनॉमलीज जो कि कोई भी सिंड्रोम उसका पार्ट हो सकता है, तो उसके अंदर हमने, और इसमें हमारा मेन क्या है बेसिक मैसेज आप उनको शुरू में ही बता दें, शुरू में ही बता दें कि ये बच्चा प्रीमेच्योर हो सकता है, इसके अंदर प्रीमेच्योरिटी के सारे कंसर्न्स होंगे, ये एक बहुत ही इसके अंदर हाई मोर्टेलिटी है, इसके अंदर एनआईसीयू जो एक्मो की टीम है और जो है वो सर्जन और पीड्स कार्डियोलॉजिस्ट का बहुत इसमें सारों का एक कंबाइंड डिसीजन होगा, ठीक है। और basically it's not a surgical emergency, it's a medical emergency, ठीक है। आप उसके अंदर जब पे, पेशेंट के लंग्स इतने मेच्योर हो, इनफ होंगे कि वो सर्जरी को टॉलरेट कर सकें, वो बच्चे का इतना बर्थ वेट डेवलप हो चुका होगा कि वो सर्जरी को टॉलरेट करे, तब आप सर्जरी करेंगे। ये बेसिक मैसेज आपने दे दिया उनको। उसके बाद आपने वहां पर किसी ने वो बता दिया endo fibre optic, fibre optic मतलब लाइक कि ये बड़ा ही डेंजरस आंसर था। फाइबर ऑप्टिक छोटे बच्चों में नहीं हो सकती इतनी आसानी से, ठीक है ना। फाइबर ऑप्टिक का नहीं बोलना, फाइबर ऑप्टिक नहीं। और एक और बात ये कि ये ये जो जो इस तरह की जो कंडीशंस होती है ना, इनमें एस्पिरेशन को तो खैर हर बच्चे में ही रिस्क होगा, और टॉफ के अंदर तो कंसिस्टेंटली वो हो रही होगी। तो फाइबर ऑप्टिक आपने देखें वहां पर आ, आप ये देखें कि आपको काउंटर क्वेश्चन के लिए रेडी होना चाहिए, ठीक है। तो इसके अंदर बेसिक आपको जो बेसिक उसकी चीज़ें हैं वो आप मिनिमम साइज के एंडोट्रेकियल ट्यूब और आप इनहेलेशनल इंडक्शन का नाम लें, बैग मास्क वेंटिलेशन अवॉइड करने की कोशिश करेंगे, स्पॉन्टेनियस वेंटिलेशन पे पेशेंट को इंटूबेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और उसके बाद जो टॉफ के अंदर बाकी सारी तकरीबन बातों का यही बहुत सारी बातें कॉमन होंगी, उसमें आपने इंटूबेट कैसे करेंगे, इंटूबेशन का कैसे बताएंगे आप?
सर ट्रेकियोएसोफेजियल फिस्टुला की बात कर रहे हैं आप?
जी जी, इंटूबेशन बच्चों,
सर इसमें हमने पहले, जी सर इसमें हमने पहले एनजी डाली होगी, इंटरमिटेंट सक्शनिंग करेंगे।
ठीक है, फिर आपका माइक बंद हो गया मेरे ख्याल।
जी सर सॉरी वो
जी, एनजी हो गई, सक्शनिंग हो गई, फिर
सर प्रॉप अप रखेंगे बच्चे को अ, और इसकी इंट्यूबेशन असेस करेंगे पहले डिफिकल्टी के हिसाब से। ऑब्वियसली हो सकती है बच्चा प्रीमेच्योर भी है और हो, होगा और सर लेरिंगोस्कोपी अटेम्प्ट करके।
यहाँ पर भी स्पॉन्टेनियस वेंटिलेशन वाला, स्पॉन्टेनियस ventilation, spontaneous ventilation का नाम जरूर लें, ठीक है।
हाँ जी sir inhalation
और
to preserve the spontaneous ventilation.
और
और सर लेरिंगोस्कोपी करके अ, या हम अ, ये एक ये भी सर मैंने पढ़ा था कि सर्जन को कह, कह सकते हैं कि वो रिजिड ब्रोंकोस्कोपी करके फिस्टुला की एग्जैक्ट पोजीशन मालूम कर ले और फिर उसके मुताबिक हम ईटीटी पास करेंगे कि फिस्टुला से बियॉन्ड जाए उसकी टिप, अबव the Kareena रहे। कुछ फिस्टुलाज अगर जिनकी लो लाइंग है तो फिर हमें वन लंग वेंटिलेशन की तरफ भी जाना पड़ सकता है।
अच्छा, लेकिन जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ना, वो बेसिक कॉन्सेप्ट आप उनको, ये तो आप मुश्किल मुश्किल आपने बता दी हैं बातें, वन लंग वेंटिलेशन तक आप पहुंच गए। सिंपल बात पहले आप बताइए ना। सिंपल बात ये है कि जो सिंपल तरीका ये है कि आप जो उसको पहले एंडोब्रोंकियल कर दें, ठीक है,
ठीक है सर।
एंडोब्रोंकियल कर दें आपको, और फिर उसके बाद आप ग्रेजुअली आप उसको विड्रॉ करें। जहां पर आपको गर्गल्स आ रहे हैं, इसका मतलब है कि आप फिस्टुला वाली जगह पे हैं, उसको थोड़ा सा मजीद पुश कर देंगे वापस, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल आंसर है, बहुत मुश्किल आंसर नहीं है, बहुत सिंपल आंसर है कि आपने उसकी लेरिंगोस्कोपी की। डेफिनेटली जो अगर कोई उसकी ऐसी स्पेसिफिक टाइप है तो वो एक अलग है, बिल्कुल जैसे फॉर एग्जांपल अगर कैराइना के ऊपर है तो ये टेक्निक नहीं हो सकती, अगर वो कैराइना के ऊपर फिस्टुला है तो फिर कैसे होगा, उसके अंदर आपका आंसर है। लेकिन मुश्किल आंसर की तरफ पहले ना जाए, मेरा ख्याल है।
सर इस इसमें जो यूजुअली वो क्वेश्चन करते हैं वो यही करते हैं कि जी सबसे कॉमन टाइप कौन सा है। वो टाइप सी सबसे कॉमन होता है और उसी में ही ये जो आपने इंटुबेशन का तरीका बताया ना वो सबसे आइडियल उसी के लिए होता है।
हाँ जी। जी तो एक्चुअली मैं,
फिर वो क्वेश्चन करते हैं कि अच्छा इसको इंटुबेट करने का तरीका होता है।
हाँ तो बेसिकली यही यही मेरा, मैं आप लोगों को, आप लोग असल में प्रॉब्लम यह है कि वहां पर याद रखें बात कि सिंपल क्वेश्चंस आंसर अपने आप को फंसाए नहीं। अब एग्जाम के अंदर वहां पर रिजिड ब्रोंकोस्कोपी भी बहुत अच्छा आंसर नहीं है। अगला आपसे वो अगला सवाल पूछे तब आप रिजिड ब्रोंकोस्कोपी का नाम लें, वन लंग वेंटिलेशन में आप फंस जाएंगी। समझ आइए करा?
ठीक हो गया सर। जी सर।
ठीक है, आसान आसान सवालों के जवाब देखें। आपने उनसे, आपने उनको पहले ये बात बता दें कि इसके अंदर हम ज्यादा वेंटिलेशन करेंगे तो गैस्ट्रिक इंसफ्लेशन हो जाएगी, एस्पिरेशन तो होगी, एस्पिरेशन तो हो ही रही है क्रॉनिक ना। यहाँ पर हमारा मकसद है कि वेंटिलेशन भी प्रॉब्लम हो जाएगी, बच्चा सांस नहीं ले पाएगा। अगर उसका स्टमक भर जाएगा तो वो एफआरसी पहले ही लंग्स मुश्किल से सांस ले रहा है बच्चा, तो आपने उसके लंग्स को, सॉरी स्टमक को भर दिया तो आपको प्रॉब्लम होगी। ठीक है, तो इसलिए आपने स्पॉन्टेनियस वेंट, ये बेसिक, ये वो बातें देखो, ये दस साल के बाद भी याद है। ठीक है, मैं मैंने कभी भी नहीं पढ़ा, मैं थोड़ी पढ़ रहा हूँ अब। आखिरी इम्तहान 2016 में दिया था, उसके बाद तो कभी भी नहीं पढ़ा, लेकिन मैं मुझे जितनी बात उस वक्त मैंने याद की थी, उस वक्त भी मुझे इतनी बात याद थी। ये इतनी बड़ी बड़ी बातें मुझे नहीं आती थी, रिजिड ब्रोंकोस्कोपी और वन लंग वेंटिलेशन। तो खुदा के वास्ते अपने आप को सिंपल रखें, ठीक है। अगर किसी ने फेल होना है तो फिर होना ही है।
इसमें ना एक और चीज जो एनजी का भी जिक्र इन्होंने सबसे पहले कर दिया ना वो भी गलत हो जाता है इसलिए कि जो फिस्टुला की कुछ टाइप्स ऐसी हैं कि जिसमें एनजी डाल ही नहीं सकती।
हाँ, एनजी जाएगी ही नहीं। ट्रेकियोएसोफेजियल फिस्टुला का पहला पहला जो होता है वो होता क्या है, ये जो डायग्नोसिस कैसे होता है कि कफ हो रही होती है और जब एनजी डालते हैं तो एनजी नहीं जाती, एनजी कॉयल हो जाती है, तो अब एनजी कैसे डालेंगे?
एनजी जाएगी नहीं। हाँ।
एम आई राइट इकरा?
जी सर।
ठीक है, तो आपने ये कहना है कि प्री ऑपरेटिव,
सर मैंने ये पढ़ा था कि वो ब्लाइंड पाउच जो एसोफेगस का टाइप सी में ऊपर होता है उसमें एनजी या सक्शन कैथेटर डाल के हम इंटरमिटेंट सक्शनिंग कर सकते हैं, वो इस तरह से कहना चाह रही।
वो ठीक है आपकी बात, लेकिन ट्यूब कहाँ जाएगी फिर? अगर वो ब्लाइंड पाउच है तो ट्यूब आपकी कहाँ जा रही है?
एंडोट्रिकल ट्यूब तो सर ट्रेकिया पे ही डालनी,
वो
एंडोट्रिकल ट्यूब की बात कर रहे हैं ना आप?
देखो, अगर मिसाल के तौर पे वो आपसे जब ये क्वेश्चन पूछेंगे ना, तो आप आपका आप आपने सिर्फ जहन में ये, मैं आपको जो बेसिक बात बता रहा हूँ ना कि try to be very simple, ये एनजी वाला आपका आंसर गलत नहीं है, लेकिन बहरहाल आपको काउंटर आर्ग्यूमेंट के लिए, जैसे जीशान ने आपसे काउंटर आर्ग्यूमेंट पूछ लिया ना, तो आपको अब आपने डिफेंड कर लिया है, समझ आई? आप वो वहां पर कोई ऐसे लफ्ज नहीं बोलना कि जिसको आप डिफेंड ना कर सकें, you have defended it, तो आप पास हो गई हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये बात है। बाकी जहन में रखें कि जब भी कोई भी पीडियाट्रिक का सिनेरियो है, आपने ये जहन में रखना है कि जो पीडियाट्रिक की जो कॉमन कंसर्न है वो एक दफा लफ्ज आप जरूर बोलें कि this is a premature baby या this may be a premature baby. तो हमने जब भी प्री मेच्योर, मैंने बहुत सारी डिस्कशंस के अंदर ये बार बार बताया हुआ है पोस्ट गेस्टेशनल एज के बारे में, ठीक है, कि आपको पोस्ट गेस्टेशनल एज उसकी पता होनी चाहिए। फिर उस तमाम केसेस के अंदर आपको जो कॉमन प्रॉब्लम्स होती हैं, आईवी लाइंस की प्रॉब्लम होती हैं, इसकी जो altered physiological, pharmacological, anatomical कंसिडरेशंस हैं।
तो ये इनको रिप्रोड्यूस करने दें, ये लाइन, ये सारी चीजें इनको जरा रिप्रोड्यूस करने दें, इनसे क्या बताएं सारे कॉमन प्रॉब्लम।
हाँ, कैसे बताएंगे आप कॉमन बातें, किस तरह बताएंगे? जी इकरा, जैसे कि मैंने पोस्ट गेस्टेशनल एज का बता दिया है, आईवी लाइंस का बता दिया, इसके अलावा और क्या बात बतानी है आपने प्री मेच्योर में या न्यूनेट में?
सर हमारे कंसर्न्स होंगे कार्डियो रेस्पिरेटरी रिजर्व्स इनके लिमिटेड होते हैं, टेम्परेचर के हवाले से इनका surface area to body body surface area ज़्यादा होता है, हीट लॉस जल्दी हो, होने के चांसेस होते हैं, अ, इनकी हीट जनरेशन एफिशिएंट उस, उस तरह नहीं होती, ब्राउन फैट पे डिपेंडेंट होती है, रीनल फंक्शन इनका फुली डेवलप नहीं होता।
नॉन शिवरिंग थर्मोजेनेसिस हो गई, वो आपसे यहाँ पर पूछ सकते हैं ब्राउन फैट कहाँ कहाँ पे होता है, वो आपको पता होना चाहिए क्योंकि वो आपसे एकदम से पूछ सकते हैं। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट प्री मेच्योरिटी के रेफरेंस से आपने एक बात जरूर बोलनी है जो हमसे रिलेटेड है, जो हम तबाही मचा सकते हैं उस बच्चे की, वो क्या है?
Apnea, post op monitoring for 24 hours.
Very good, वो पोस्ट गेस्टेशनल एज से रिलेटेड है। एक और चीज है, F I O two
Yes sir, F I O two thirty percent तक रखनी है। इसकी सेचुरेशन का target ninety one to ninety four percent है।
minimum, minimum F I O two रखनी है। क्यों? कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम होगी? आई में और
यस सर, रेटिनोपैथी
और
और सर लंग में ब्रोंकोपल्मोनरी डिस्प्लेजियाज हो सकते हैं।
ठीक है, तो ये आपने ज़रूर बताना है। ये आपके ये प्रैक्टिस के उसमें आपने जो कार्डियो रेस्पिरेटरी रिजर्व वाली बात बताई है जो, तो वो आप उसको याद, ये ये मतलब ये वो आपसे पूछेंगे नहीं, लेकिन इसके नंबर होंगे, तो आपको अपने आंसर को ऐसा प्रिपेयर करना है। और यही प्रैक्टिस है। देखो बड़ी बड़ी क्वेश्चंस की ज़रूरत ही नहीं है वहां पर, तो आपने ये बातों को जो आपसे वो पूछ रहे होंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा वो आपको ये कहेंगे कि एक बच्चा पैदा हुआ है, वो उस, उसको रिगर्ज हो रहा है, और जब उन्होंने एनजी डालने की कोशिश की है तो एनजी नहीं डाली, ये ये सिनेरियो हो सकता है, ठीक है। या वो आपसे इन्फेंटाइल हाइपरट्रोफिक पाइलोरिक स्टेनोसिस पूछ रहे हैं, तो वो भी इसी तरह ये हो सकता है कि उसको रिट्रैक्टेबल वोमिटिंग्स हो रही हैं और ऑब्टेंडेड सा है, डिहाइड्रेटेड सा है, और अब आपने क्या करना है, ठीक है। तो ये बातें वहां पर आप भूल जाएंगे अगर आपके दिमाग में ये नहीं बात होगी कि मैंने ये सारी बातें सबसे पहले बोलनी है कि लो बर्थ वेट है, पोस्ट गेस्टेशनल एज है, आईवी लाइंस हैं, कंसेंट के इश्यूज हैं, उसके बाद ये जो आपने थर्मोजेनेसिस वाली बताई बताई है बात, कार्डियो रेस्पिरेटरी, और एक और इम्पोर्टेंट बात जो आपने नहीं बोली है कि स्पेशल, हाँ, स्पेशलाइज्ड Monitoring and equipment, all anaesthesia and surgical equipment.
फ्लूइड मैनेजमेंट,
ठीक है, आपको everything monitoring will be challenging.
Yes sir.
ठीक है, मॉनिटरिंग आपके लिए मुश्किल होगी। आ, ये भी आपने साथ बताना है इसका, अगर आर्टीरियल लाइन लेनी हो तो किसमें लेंगे? कोई प्री डक्टल पोस्ट डक्टल का होता है कॉन्सेप्ट?
जी सर। जी सर, प्री डक्टल राइट हैंड होता है, हमने पोस्ट डक्टल लेनी होती है।
जी नहीं, पोस्ट डक्टल का क्या फायदा होगा?
या मैं उल्टा बोल रही?
प्रीडक्टल।
सॉरी, प्री डक्टल ही लेंगे।
राइट रेडियल। ठीक है, राइट रेडियल का क्यों होता है ये प्री डक्टल? ये क्या होता है?
ट्रांजिशनल सर्कुलेशन होता है।
Sir ductus
ये है आपका एओर्टा, ये है आपकी वो पल्मोनरी ट्रंक, ठीक है, और ये आपका वो हो रहा है, ये मतलब ये मैं एओर्टा बनाया है, पता नहीं कैसे बना दिया, लेकिन बहरहाल ये पल्मोनरी आर्टरी है, ये एओर्टा है, ये ये आपका डक्टस आर्टेरियोसस है।
sir ductus आर्टेरियोसस की। जी सर, राइट सब क्लेवियन निकलने के बाद ये कनेक्ट होते हैं।
जी, उसको राइट सबक्लेवियन कहते हैं या कुछ और कहते हैं? थायरो थायरो सर्वाइकल ट्रंक।
Sorry, thyrocervical trunk, sorry.
ठीक है, तो थायरो सर्वाइकल ट्रंक निकल जाता है उसके बाद तो ये इसकी इसकी ये सिग्निफिकेंस होती है कि इसके बाद का जो एरिया होगा वो वो इलाका गैर है, वहाँ पे कोई भी ट्रैफिक चल रही है, वहाँ पे कोई रूल नहीं है, वहाँ पे स्मगलिंग हो रही है, कोई किधर का माल किधर जा रहा है, उधर का माल इधर जा रहा है। ठीक है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर आपको ये मैं आपको मैं देखें असल में प्रॉब्लम ये है कि आप लोगों को मेरे कभी कभी तो मेरे हत्थे चढ़ते हैं, मैं तो आप लोगों को बुलाता रहता हूँ, लेकिन आप लोग छोटे मोटे लोगों के लिए आपके पास टाइम नहीं होता। बड़ी बड़ी चीज़ें कर लें आप, छोटी मोटी चीज़ों को ऊपर तवज्जो ना दें, और छोटी मोटी चीज़ों पर ही फेल होता है बंदा, याद रखें बात आप। ये ये मॉनिट ये याद रखें जब भी कोई भी हो आईवी या इनहेलेशनल इंडक्शन, ये पेपर तो मैंने पचहत्तर दफ़ा शेयर किया है लेकिन आप लोगों ने नहीं देखा। मेंटेनेंस, फ्लूइड, ये मैं बेतरतीब लिख रहा हूँ, लेकिन मॉनिटरिंग हर हर पेशेंट के अंदर मॉनिटरिंग की दिमाग में रखना है। वहां पर जब तक आपको ये पहले से सेकंड आपकी नेचर नहीं होगी, आप नहीं याद आएगा, आप भूल जाएंगे, मैं आपको गारंटी देता हूँ इस बात की। ना वहां पे मॉनिटरिंग का जिक्र आएगा, ना वहां पे आपको कभी इक्विपमेंट याद आएगा, ना वहां पे आपको कंसेंट याद आएगा, ना आपको आईवी लाइन नजर आएगी याद आएगी, ना आपको जो है वो पोस्ट ऑप मॉनिटरिंग याद आएगी।
ठीक है। एक और तबाही मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे मेरे वर्ड्स को याद रख लें। ये जो प्री ऑप और इंट्रा ऑप और पोस्ट ऑप के चक्करों में जो आप पढ़ते हैं ना, ये तबाही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये आपको नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप इतने परफेक्ट नहीं है कि आप डिवाइड कर सके कि क्या प्री ऑप है, इंट्रा ऑप है, पोस्ट ऑप है, खुदा के वास्ते प्री ऑप में ही सब कुछ बोल दें, बजाय इसके ये कि आप pre op intra op post op के चक्कर में आपको याद ही ना रहे। और मैं मज़े की बात बताऊं, मेजॉरिटी चीज़ें आप प्री ऑप में बता सकते हैं, क्योंकि आपने अगर मॉनिटरिंग स्पेशल करनी है तो आप पहले बता दें कि भाई इस पेशेंट में स्पेशलाइज मॉनिटरिंग की ज़रूरत है, इस पेशेंट को पोस्ट ऑप आईसीयू में जाना है, ठीक है, इस पेशेंट के लिए कंसेंट के आपने हाई रिस्क कंसेंट लेना है, इस पेशेंट को पोस्ट ऑप वेंटिलेशन की ज़रूरत पड़ सकती है, आपको लॉजिस्टिक्स की, आपको वहाँ पर ऑपरेशन थिएटर का स्पेशल टेम्परेचर आपने रखना है, वहाँ पे हीटिंग डिवाइसेज हों, वार्मिंग डिवाइसेज हों, स्पेशलाइज इक्विपमेंट हो, आ, सारी आपने ये बातें, तो ज़्यादातर बातें जो होती हैं वो प्री ऑप में बताई जा सकती हैं, समझ आई। लेकिन अगर आप उस टाइम पर आपने बड़ा आ, आप पक्का हुआ है कि जी pre op intra post op आपने बताना ही बताना है, क्योंकि आप लोगों को ये तो मैंने देखा है मेजोरिटी लोगों को ये बात कभी नहीं भूलती, और उसका नतीजा ये होता है कि वो वहां पर भूल जाते हैं, ठीक है। तो मैं मैं फिर मैं वार्न कर रहा हूँ कि प्री ऑप में बता देना बेहतर है बजाय इसके ये कि बताएं ही ना, ठीक है, क्योंकि आपको बाद में याद आएगा कि इसका तो आईसीयू अरेंज करना है, वहाँ पे भूल गए तो आपका निकल गया वो नंबर, उनके पास तो की है वो तो एग्जामिनर तो की से आपका वाइवा ले रहा है, एग्जामिनर की में बातें आप जब तक नहीं बोलेंगे वो आपको, अगर आपने पहले भी बोल दिया है तो वो टिक कर देगा उसको, इसने बोल दिया, इसको पता है इस बात का। और एक्चुअली अगर आप उसके सवाल पूछने से पहले ही आप बता देंगे तो ये मेजॉरिटी एग्जामिनर्स आपको ना तो टोकेंगे, हो सकता है कोई एग्जामिनर हो खड़ूस जो आपको टोक रहा हो, लेकिन मेजॉरिटी एग्जामिनर्स अगर आप फ्लुएंटली उनको सारी चीज़ें बता रहे हैं ना तो वो आपको नहीं इंटरप्ट करेंगे। वो आपको इंटरप्ट उस वक्त करेंगे जब आप बोंगियां मार रहे होंगे। वो इंटरप्ट करना शुरू करें इसका मतलब है कि आप ऑफ ट्रैक हो चुके हैं, ठीक है। तो ये ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आप इससे डिसएग्री कर सकते हैं, लेकिन कॉमन बातों को याद करें। ये मैंने कितनी दफ़ा मैसेज किया है कि आप लोगों को एक डिफ़ॉल्ट आंसर आप लोगों के दिमाग पे होना चाहिए। वो डिफ़ॉल्ट आंसर अगर आपको याद हो गया तो आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होगी, आप भूलेंगे नहीं, ठीक है। कि पीडियाट्रिक का, न्यूनेट का, एल्डरली का, प्रीमेच्योर का, स्मोकर का, प्रेग्नेंट का, ओबीज का, ड्रग एडिक्ट का, अ, उसका जो है जो है आपका ओपीआई डिपेंडेंट का, स्टीरॉयड डिपेंडेंट का, इसका आपका पहले से आपका प्रिपेयर हो आंसर, ठीक है।
कोई कोई कमेंट? तो ये वो ये वो है जो मैं हर दफ़ा दिखा देता हूँ आप लोगों को। एक एक मिनट मैं फिर दिखा देता हूँ, जिसने नहीं देखा वो शायद उसको उससे फ़ायदा हो जाए। ये देखें, वहाँ पर जो भी पेशेंट आए, आपने अगर डिजीज़ है तो उसकी कैटेगरी, उसकी पैथोलॉजी, मैकेनिज्म ऑफ प्रॉब्लम्स, उसका डायग्नोसिस, उसकी evaluation, systems involve and estimating the severity of the disease. और आपके दिमाग के अंदर होना चाहिए एनेस्थीसिया के स्टेप्स और एनेस्थीसिया की रेलिवेंट चीज़ें। तो वो एनेस्थीसिया की रेलिवेंट चीज़ें आमतौर पे एयरवे, कार्डिक, रिस्पिरेटरी, और उसके बाद फिर आप सोचें कि लिवर, किडनी और बोन मैरो और होम्योस्टेसिस और एसिड बेस बैलेंस। लेकिन मेनली आपके लिए हर हर डिजीज में देखें कि कोई एयरवे की कोई प्रॉब्लम है, कोई कार्डिक की प्रॉब्लम है, कोई रिस्पिरेटरी की प्रॉब्लम है, कोई नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम है या नहीं, ठीक है। उसके बाद आपने देखना है कि उन उस बीमारी, जो भी आप बीमारी देख रहे हैं उसके अंदर कार्डिक रिस्क फैक्टर निकलता है। जैसे अभी मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, एक सिकल सेल डिजीज का पेशेंट है, इसमें कार्डिक रिस्क फैक्टर क्या होगा? एनीवन प्लीज। जी इकरा बताएं, या कोई और अगर कोई एग्जाम कैंडिडेट है तो वो बता सकता है। सिकल सेल डिजीज के अंदर कार्डिक रिस्क फैक्टर क्या होगा? जी इकरा।
सर हाइपोक्सिया इसका अ, मतलब मायोकार्डियल ऑक्सीजन डिमांड और सप्लाई की बैलेंस खराब हो सकता है।
और और
वेसोक्लूसिव सर ये डिसऑर्डर ये जो क्राइसिस में जाता है तो वो एक
Chest syndrome.
hazards.
मतलब बेसिकली वो तो पल्मोनरी में आ जाएगा। मैं आपको प्रैक्टिस के लिए मैंने सिर्फ आपको आपको सिर्फ एनीमिया याद रखें ना, बेसिकली एनीमिया है ना।
जी सर।
और जो मल्टीपल ब्लड ट्रांसफ्यूजन होते हैं उनकी वजह से बोन मैरो की सप्रेशन हो सकती है, यानी कि प्लास्टिक क्राइसिस हो सकता है, तो उसका भी हार्ट पे डायरेक्टली इफेक्ट होगा। अगर कोई इसके अंदर जो होता है, इसके अंदर जो आपकी अगर बोन मैरो सप्रेशन हो गया है, अगर ए प्लास्टिक क्राइसिस है तो उसके अंदर स्टीरॉइड्स वगैरह देते हैं। तो मतलब बेसिकली ये मैंने आपको एक जस्ट एक मैंने आपको एक पॉइंट बताया है। हर हर डिजीज के अंदर हर चीज नहीं होगी, लेकिन आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि इसके अंदर कार्डियक, जैसे पल्मोनरी रिस्क फैक्टर इसके अंदर हो गया, इन्फेक्शन होते हैं, ठीक है। रीनल रिस्क क्या हो गया इसके अंदर, एआरएफ हो सकता है। इसके अंदर जो है वो आपका एयरवे मैनेजमेंट की क्या प्रॉब्लम हो सकती है सिकल सेल डिजीज में? जी सोचें जरा।
जब बार बार ब्लड ट्रांसफ्यूजन होती है तो उसकी वजह से एयरवे में कोई प्रॉब्लम होती है? जो एक्चुअली बेसिकली थैलेसीमिया में होता है, वो थैलेमिक फेसेस नहीं होते, जो मैक्सिल मैक्सिलरी प्रोट्रूजन होती है, इसमें एयरवे की, इसमें डिफिकल्ट एयरवे भी हो सकता है, ठीक है।
जी सर।
इसके अंदर रिपीटेड ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से इसके अंदर जो है वो कार्डियक डिप्रेशन भी होता है, जो एरिथमियाज हो सकते हैं जो, तो बेसिकली आपको बजाय इसके ये कि आपसे वो सवाल पूछें, आप इस इस फर्मे को हर डिजीज के साथ फिट कर लें। वहां पर आपको पहले से देखें, याद रखें वहां पर पचहत्तर चीजें आपने नहीं बतानी, वहां पे आपको मोटी मोटी इंपॉर्टेंट बातें बतानी है। आपको हर के हर डिजीज के अंदर निकालें कोई स्पेशल मॉनिटरिंग है या नहीं। अगर मैं आपको कहूं कि पचास डिजीजेस के अंदर आप निकालें मॉनिटरिंग की क्या जरूरत है, आप यकीन करें एग्जाम बहुत आसान हो जाएगा अगर आप पहले से प्रिपेयर कर लें। डायबिटिक पेशेंट है जी, क्या इन्वेस्टिगेशंस की स्पेशल जरूरत पड़ सकती है? आपका आंसर होना चाहिए in addition to standard one and standard two monitoring, this patient might need arterial blood pressure monitoring because of autonomic neuropathy. We need to have repeated blood sugar, we need to have repeated electrolytes if patient is receiving insulin. ये आपका point of care testing in addition to monitoring आपने उनको बता दिया, समझ आई? और क्योंकि ये पेशेंट रीनल रिस्क पे होता है, डायबिटिक पेशेंट क्या रीनल रिस्क पे होते हैं ना, तो क्या इन पेशेंट में यूरिन आउटपुट को मॉनिटर करने की जरूरत होगी ना? Am I right? तो ये आपने, ये आपके दिमाग में होना चाहिए कि स्पेशल मॉनिटरिंग की क्या जरूरत होगी, फ्लूइड की क्या जरूरत होगी, ठीक है। इंडक्शन एजेंट में कोई स्पेसिफिक बात हो सकती है, आप बता सकते हैं कि भाई डायबिटिक पेशेंट में स्विंग्स ऑफ ब्लड प्रेशर हो सकते हैं, तो अगर साथ में कोई उसका एंड ऑर्गन डैमेज है कार्डियक के अंदर, तो maybe you need to have etomidate, ठीक है। इस पेशेंट के अंदर जो क्या उसको कहते हैं, आपने ऐसी स्टीरॉइड्स जो नॉर्मली हम देते हैं, तो स्टीरॉइड्स आपने इसके अंदर डेक्सामेथासोन अगर आप देंगे तो आप you it's not contraindicated but you should anticipate hyperglycaemia, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक इसकी रेफरेंस से बता दिया है। ये डायबिटिक पेशेंट्स के अंदर ऑटोनॉमिक न्यूरोपैथी की वजह से पोस्ट ऑपरेटिव जो है वो न्यूरोपैथिक पेन और पोस्ट सर्जिकल पेन होने के ज़्यादा चांसेस होंगे, ठीक है। तो आपने इसमें अच्छा एनाल्जेसिया देना है, you should give multi modal analgesia, taking care आपने उसका जो भी आप उसका प्लान बनाएंगे, ये this patient will be at more risk of post chronic post surgical pain as compare to other patient, हालांकि इसमें न्यूरोपैथीज हैं, ठीक है। इसी तरीके से फ्लूइड थेरेपी की बात हो गई, इसी तरीके से रिकवरी की बात हो गई, पोस्ट ऑपरेटिव कोर्स के अंदर आपने ग्लाइसीमिक कंट्रोल के बारे में बात कर दी। ये अगर उसका हाइपर ग्लाइसीमिया है तो ये पेशेंट जो है वो जो है वो डिहाइड्रेटेड हो सकता है। इस पेशेंट को पोस्ट ऑपरेटिव, अगर वो इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज मेलाइटस है तो पोस्ट ऑपरेटिव कोर्स के अंदर आप आप बता दें कि इसके अंदर जो डायबिटिक इमरजेंसीज हैं वो हो सकती हैं, हाइपोग्लाइसीमिया भी हो सकता है, डीके भी हो सकता है और हाइपर ऑस्मोटिक नॉन कीटोटिक भी हो सकता है।
हम्म।
अगर आप ये इस इस फ्रेम के अंदर डिजीजेस को फिट करेंगे तो आपके लिए आंसर देना बहुत आसान हो जाएगा। आप यकीन करें, थोड़ी सी प्रैक्टिस करके तो देखें, आप हर डिजीज को अंदर फिट करें और उसके बाद अगर आपको वाइवे में प्रॉब्लम हो तो मेरा नाम बदल दीजिएगा, लेकिन आपको इसके लिए किताबों से बाहर आना पड़ेगा, वो आपने निकलना नहीं। वो आप लोगों की घुट्टी में है कि अगर मैं किसी से पूछूंगा सिकल सेल डिजीज तो वो जब तक ये नहीं बताएगा कि इसमें जो है ना विलीन और ग्लूटामेट नहीं बदलता, तब तक उनको कलेजे में ठंड नहीं पड़ती। जबकि कई दफ़ा मैंने सुना है कि कई दफ़ा मैंने जब सवाल का जवाब पूछता हूँ, एनीमिया का लफ्ज़ नहीं बोलेंगे, एनीमिया का लफ्ज़ मुझे नहीं मिलेगा, लेकिन वेलिन और ग्लूटामेट कमबख्त नहीं जान छोड़ेगा। हालांकि इट्स लीस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, कोई वेलिन ग्लूटामेट पे आपको फेल नहीं करेगा, लेकिन अगर आपने सिकल सेल डिजीज के अंदर ये नहीं बताया कि ये एक हीमोग्लोबिनोपैथी है और ये एक एनीमिया है और इसके अंदर क्राइसिस हो सकते हैं और इसके अंदर मल्टी सिस्टेमिक इन्वॉल्वमेंट हो सकती है, वो कंपोनेंट नहीं बताएंगे, लेकिन वेलिन और ग्लूटामेट जरूर बताना है। वहां से बात, वो तो वो तो परंपरा है ना, वहां जब तक वो नहीं बताएंगे तब तक परंपरा नहीं पूरी होगी। ठीक है, तो ये एक मेरा आप, आप लोगों से एक गुजारिश है और सजेशन है, आप लोग इस तरह कर सकते हैं। ठीक है, और जब भी सिनेरियो आप बताएं तो उसके अंदर तीन चीज़ों को आपस में रिलेट करना है। एक डेमोग्राफिक्स है जो पेशेंट की आइडेंटिटी है, एक उसकी डिजीज रिलेटेड प्रॉब्लम्स है और एक उसकी सर्जिकल रिलेटेड प्रॉब्लम्स है। Pre op, intra op, post op बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आप जहन में रखें कि मैंने जैसे आपको बता दिया। फिर उसके बाद सर्जरी की ये बातें कवर करनी है, जो भी वहां पे सर्जरी आए वहां पर आप सर्जिकल अर्जेंसी को आप निकालें, उसके अंदर सर्जिकल रिस्क निकालें। आपको वो आपसे नहीं पूछेगा, आपको फौरन जो उन्होंने सर्जरी का नाम लिया ना आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि क्या इसके अंदर कोई ब्लीडिंग का रिस्क तो नहीं होता, क्या ये लो रिस्क सर्जरी है, इंटरमीडिएट रिस्क सर्जरी है या हाई रिस्क सर्जरी है, इसके अंदर कौन कौन से सिस्टम्स इन्वॉल्व हो सकते हैं। कोई भी ऐसी कंडीशन सर्जरी जिसके अंदर कोई स्पेसिफिक हो, जैसे फॉर एग्जांपल कोई भी ऑर्थोपेडिक प्रोसीजर जिसमें टॉर्निके लगना ये एक आपका कंसर्न हो गया। कोई भी सर्जिक सर्जरी अगर किसी खास पोजीशन में होती है तो वो आपने वो एग्जामिनर आपसे नहीं पूछेगा, याद रखें बात, आपने खुद बताना है कि इस पेशेंट के इसके अंदर ब्लीडिंग हो सकती है, ये सर्जरी प्रोन पोजीशन में होती है या ये लिथोटमी में होती है, या इसमें टॉर्निके लग सकता है, या इसके अंदर इसका ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा होता है, या इसके अंदर कोई भी वो कोई भी कंसर्न हो सकता है, वो प्लास्टिक सर्जरी है, वो न्यूरो सर्जरी है, वो तो आपको उस सर्जरी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातों का पता होना चाहिए। सर्जरी से रिलेटेड आपको लेवल ऑफ एनेस्थीसिया, अच्छा मैं आपसे अभी एक क्वेश्चन पूछता हूँ, कौन जवाब देगा? हिप सर्जरी के लिए लेवल ऑफ एनेस्थीसिया कहाँ तक चाहिए? What level of anesthesia you need for hip surgery? Yes, Iqra.
Sir T twelve L one तक।
हम्म, सोच लो, इंसिजन कहाँ कहाँ पे लगती है? और दूसरी बात, जब भी वो आपसे लेवल ऑफ सर्जरी पूछे तो आपके दिमाग में क्या होना चाहिए? डर्माटोम, मायोटोम, ऑस्टियोटोम, ठीक है। और अगर कोई जॉइंट की इन्वॉल्वमेंट है तो जॉइंट की आपको जो उसकी जो नर्व्स जा रही हैं वो कवर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये इंसिजन पे डिपेंड करता है, लेकिन आपका आंसर ठीक है इलेवन ट्वेल्व तक। अगर थोड़ी लंबी इंसिजन है तो टी टेन तक भी जा सकता है, लेकिन आमतौर पे ये यहीं तक होगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि फुट की सर्जरी है, अब अब आप फंसने वाली हो इसलिए सोच के जवाब देना। फुट की सर्जरी है, बिलो नी एम्पुटेशन है, for example below knee amputation है, चले ठीक है, कहाँ तक का लेवल चाहिए होगा? जी इकरा,
सर ये L two L three L four.
वजह?
Sir मुझे
तो आप फंस रही हो क्योंकि ये किताब में
सर डर्माटोम से ज़हन में ला रही थी, ये मैंने रिवाइज नहीं की।
हाँ जी, ये रिवाइज नहीं किया है क्योंकि मैं पिट पिट के रह गया हूँ और मैंने पता नहीं कितनी दफा सेशन किए हैं इस पे, लेकिन आप लोगों के पास टाइम नहीं था। सोचो जरा, नीचे वाले तो सेगमेंट्स तो फुट में या नीचे वाले तो वो तो L four L five S one S two वाले सेगमेंट्स होते हैं, तो आप ये एल वन एल टू क्यों बोल रही हो? जल्दी बताओ।
टॉर्निके लगाएंगे।
वेरी गुड, टॉर्निके। जो टॉर्निके है ना, टॉर्निके के अंदर आपकी एल वन एल टू भी आएगी, आपकी एल टू एल थ्री भी आएगी, lateral femoral cutaneous nerve of thigh भी आएगी, ऑब्चुरेटर नर्व भी आएगी, क्योंकि जब टॉर्निके लगाते हैं तो वो एरिया उसमें ओवरलैपिंग होती है, तो even it can have up to L one तो नॉर्मली फुट की सर्जरी के अंदर तो एल वन की कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होनी चाहिए या बिलो नी एम्पुटेशन में नहीं होनी चाहिए, but still still you need to cover. यही बिल्कुल यही थ्योरी आपकी हैंड सर्जरी में है। हैंड सर्जरी में भी जब टॉर्निके लगाएंगे तो मस्कुलोकुटेनियस नर्व वाली इन्वॉल्वमेंट आएगी वहां पर, इंटरकोस्टोब्रेकियल नर्व और medial cutaneous nerve of arm वो आएगा। ठीक है, तो ये ये वो चीजें हैं जो आप लोगों को जब तक आप ये किताब में नहीं लिखा या आपकी मॉर्गन शरीफ में नहीं लिखा होगा, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ। और ये बहुत छोटी सी चीज़ है। हाँ, ये एग्जाम के अंदर अगर आप लोग ये ये चीज़ें अगर आपको आती होंगी तो आपके लिए जवाब देना आसान होगा। अगर आपके लिए ये बातें नहीं आती होंगी, मैं आपको गारंटी देता हूँ आप फंस सकते हैं कहीं ना कहीं किसी ना किसी जगह पे। ये जो मैंने ये मैंने लिखा हुआ है ना, specific equipment, location, staff, medicine, logistics, ERCP जो है, ईआरसीपी वो आपसे सर्जरी पूछ रहे हैं, अब आपको ये नहीं पता कि ईआरसीपी कहाँ पर होते हो, होती है, तो आपको लॉजिस्टिक्स का नहीं पता चलेगा, आपको उसकी जो ये स्पेसिफिक एज ग्रुप या स्पेसिफिक पॉपुलेशन ग्रुप अगर आपको अगर याद नहीं होगा तो आप फंस सकते हैं। आपको ये याद नहीं रहेगा कि ईआरसीपी सिर्फ स्टोन के लिए नहीं होती, ईआरसीपी कैंसर के लिए भी होती है, ईआरसीपी पोस्ट ट्रांसप्लांट के लिए भी होती है, ईआरसीपी की बहुत सारी रीजंस हो सकती हैं। तो अगर आप अपनी पढ़ाई को ऑर्गेनाइज करेंगे तो अब वाइवा बहुत आसान होगा, क्योंकि वहाँ पर तो चीज़ें आपस में कोरिलेशन होगा ना, तो अलग अलग से टॉपिक नहीं आएगा वहाँ पे। मोस्ट प्रोबेबली वो एक टॉपिक के अंदर बहुत सारी चीज़ों का इंटर वो होगा। तो आपको जब तक ये सारी चीज़ों की तरतीब नहीं आती होगी आप लोगों के लिए प्रॉब्लम होगी। ठीक है, तो ये चीज़ें प्रैक्टिस से आएंगी। अभी इतने थोड़े दिन रह गए हैं और आप लोगों को मेरे ख्याल है सी पी एस पी की हिस्ट्री में किसी भी बैच को वाइवे के लिए इतना टाइम नहीं मिला होगा, ये मैं गारंटी देता हूँ। मेरा मैंने जब सेकंड अटेम्प्ट में मेरे लिए भी कुछ इसी किस्म का थे हालात, लेकिन ये उससे भी ज़्यादा है। इतना ज़्यादा टाइम जो है ना वो कभी भी नहीं किसी ग्रुप को मिला होगा जितना आप लोगों को मिला है। ठीक है, तो ये कुछ बातें हैं जो मैं आप लोगों से करना चाह रहा था, पर रात बहुत ज़्यादा हो गई है। आप लोगों के आने का शुक्रिया। ये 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 भी पेज इसी तरीके से है। और देखिए मैं जब भी डिस्कशन करता हूँ मैं आप लोगों को कोई रट्टे नहीं मरवा रहा, मैं आप लोगों को कोई शॉर्टकट्स नहीं बता रहा, मैं आपको सिर्फ वो तरतीब बता रहा हूँ कि जो वाइवे के टिप्स हैं वो आप करेंगे तो आपका फ़ायदा होगा, नहीं करेंगे तो आपका नुकसान होगा। बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं बोलनी वहाँ पर। बड़ी मुझे ऐसे ऐसे लोग मिले हैं कि जिनसे मैंने सवाल पूछा तो वो कह रहे हैं कि जी हमें तो ये नहीं पता कि एग्जामिनर ने हमें फेल क्यों किया, और जब मैंने वाइवा पूछना शुरू किया उनको लेरिंगोस्पैज्म और ब्रोंकोस्पैज्म का डिफरेंस नहीं पता था। वो लड़के को मैं भूलता नहीं हूँ, वो बन पास हो गया माशाल्लाह से। एक लड़के से मैंने पूछा तो उसको ये नहीं पता था कि जो टी यू आर पी के लिए लेवल ऑफ एनेस्थीसिया कहाँ तक चाहिए होता है। टी यू आर पी के लिए by the way level of anaesthesia कहाँ तक चाहिए होता है?
जी। ये
सर टी टेन तक।
टी टेन तक क्यों चाहिए होता है? सर्जरी तो प्रोस्टेट तो के तो सर, सैक्रल होते हैं, तो ये टी टेन तक क्यों चाहिए होता है?
नहीं सर इसकी ऑटोनॉमिक सप्लाई सिंपैथेटिक ऊपर अ, अ, से होती है एग्जैक्ट इसका।
गलत, बिल्कुल गलत।
सर यूरिनरी ब्लैडर की सप्लाई आ रही होती है ना।
जी, वेरी गुड, ठीक है। अब ये इकरा आपका भी कॉन्सेप्ट गलत था। ये ब्लैडर की डिस्टेंशन,
नहीं, ये जिन्होंने ब्लैडर का बताया है, जिन्होंने, हाँ आपने बता दिया सर, मैं वही पूछना चाह रहा था कि उनको ये पता है कि डिस्टेंशन को तो हमें पेन को रिलीव करना।
ये ब्लैडर की डिस्टेंशन से होता है, इसलिए जो ट्रेडिशनल एनेस्थेटिस्ट थे ना पुराने जमाने के, जब मैंने ट्रेनिंग की थी तो वहां पर तो किसी ने अगर कह दिया स्पाइनल तो वो तो क्राइम होता था। वो लोग तो वन सीसी लगा के करवाते थे उनको बेचारों को, और वो सही थे, वो तजुर्बेकार थे, वो करवा लेते थे, क्योंकि उस जमाने में जो होता था वो होता था वो जो कुएं के अंदर घुस के टी यू आर पी, वो स्क्रीन पे नहीं नजर आ रहा होता था, तो वो मेरे ख्याल इतना उसको डिस्टेंड ही नहीं करते थे, वो खुद करीब करीब से ही पानी डाल बोल के फारिग हो जाते थे। तो बताने का मकसद ये है कि आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि ब्लैडर की डिस्टेंशन, और अब मुझे ये बताएं कि क्या ज्यादा हाई अगर आपने स्पाइनल लगाया तो कोई नुकसान हो सकता है? ये ये आपसे सवाल पूछ सकते हैं। ये पोस्ट ऑपरेटिव कॉम्प्लिकेशन के रेफरेंस से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एनेस्थेटिस्ट के लिए प्रैक्टिकली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये क्वेश्चन पूछा गया है। टीयूआरपी सिंड्रोम में अगर, सॉरी टीयूआरपी ये इसकी जो trans urethral resection of prostate surgery के अंदर अगर आपने हाई स्पाइनल लगाया है, is there any problem associated with it?
Sir अगर ब्लैडर की परफोरेशन हो जाएगी तो पेशेंट को पेन नहीं होगा, और सर अगर परफोरेशन होती है तो फिर से वो पेन रेफर होती है शोल्डर तक, तो उसे फिर फौरन बंदे को आइडिया हो जाता
Very good, ठीक है। वो शोल्डर तक क्यों होती है रेफर? अब आपने ये जुमला बोला है ना,
है। सर वो सेम
डायफ्राम की इरिटेशन।
ए, एक मिनट, वो नहीं नहीं, एक मिनट इसको बताने दो। आप सही आपने बोला है अस्मा, आप रीजन बताओ।
सर सब सेम सप्लाई जा रही होती है, मैं मैं वो उनके ऊपर जो सप्लाई करी होती है शोल्डर को भी और
नहीं नहीं नहीं, वो ट- देखो शोल्डर टिप उस वक्त तक हो, उस वक्त होगी जब इतना पानी भर गया है या इतनी डिस्टेंशन हो गई है कि वो डायफ्राम को इरिटेट कर रहा है, ठीक है। वो सिर्फ ब्लैडर की परफोरेशन में नहीं होगा वो,
सही।
ठीक। मतलब वो उसकी जो आप रेफर्ड पेन कहना चाह रहे हैं ना, वो रेफर्ड पेन क्यों होती है? क्योंकि डायफ्राम की सप्लाई होती है, हाँ जी, डायफ्राम की सप्लाई होती है C five C six C seven ना।
सर फ्रेनिक नर्व इन्वॉल्वमेंट।
तो बेसिकली जब डायफ्राम की इन्वॉल्वमेंट होती है तो वो शोल्डर टिप के ऊपर वो रेफर हो रही होती है, ठीक है।
जी सर।
तो वो बेसिकली तो डायफ्राम तक पानी पहुंचेगा तो इरिटेशन होगी ना। तो ये ये आप लोगों को ना छोटे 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 कॉन्सेप्ट हैं, ये ये आपको बिल्कुल क्लियरली पता होने चाहिए। ये आपसे वो पूछेंगे कि भाई spinal versus GA for TURP, क्या एडवांटेजेस हैं स्पाइनल के, क्या एडवांटेजेस हैं जीए के।
तो स्पाइनल का यही एक एडवांटेज है कि टीयूआरपी सिंड्रोम का तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन ब्लैडर की परफोरेशन अगर आपने उसको बहुत ज़्यादा हाई ब्लॉक दिया हुआ है तो उसकी ब्लैडर की परफोरेशन मास्क हो सकती है, ठीक है। तो इसलिए इसलिए it should be a part of post operative care कि आप उसकी एब्डोमिनल डिस्टेंशन देख लें कि इसका एब्डोमिनल डिस्टेंट तो नहीं हो रहा। मैंने अपनी, मेरे एक रेजिडेंट ने, बेचारा बिल्कुल जूनियर रेजिडेंट ने ऑन टेबल उसने डायग्नोज करवाया था, सर्जन चले गए थे, प्राइवेट हॉस्पिटल में था, और वो उसने कहा कि bladder is very sorry abdomen is distended. और वो सर्जन फिर वापस आया तो उन्होंने देखा तो उसके अंदर ब्लैडर की परफोरेशन हुई भी थी, ठीक है। तो ये बेसिकली ये आपको वहाँ पर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये पता होना चाहिए। इसी इसी पॉइंट ऑफ व्यू से जब भी लिथोटमी पोजीशन का कोई आए तो आपने जो जॉइंट की डिसलोकेशन और वो सारा तो बताना है, आपने ये बात ज़रूर बतानी है ख़ासतौर पे ओल्ड एज की कि आपने उसकी प्री ऑपरेटिव उसकी लिमिटेशन को नोट डाउन करना है कि क्या वो पेशेंट की कोई लिमिटेशन तो नहीं है कि वो लेता आपने पकड़ के उसको स्पाइनल लगा के उसको रिस्टेंशन वो करवा दिया उसका लिथोटमी और उसका जॉइंट डिसलोकेट हो गया, फिर क्या करेंगे, ठीक है। तो मतलब ये ये वो चीज़ें होती हैं कि जो आपको तरतीब से पता होनी चाहिए। इसी तरीके से ये एक लिस्ट बनाई हुई है आपको हर जो इवन लॉन्ग केस के अंदर जब आप हिस्ट्री ले रहे हैं, जब आप एग्जामिनेशन कर रहे हैं, अगर आपके दिमाग के अंदर ए से स्टेटस आ गया, उसके मेट्स आ गए, उसकी New York heart association classification आ गई, कैनेडियन क्लास उसकी, अगर कोई ऐस, उसका कैनेडियन क्लास आपको लगता है कि उसकी कोई ए, ए, वो है क्या उसको कहते हैं कार्डियक इन्वॉल्वमेंट है, तो ये आप दो तीन चीज़ों को आप चार चीज़ों को आप निकाल लें, क्लिनिकल रिस्क फैक्टर निकाल लें, एक्टिव कार्डियक कंडीशन तो नहीं है, कैनेडियन क्लास और न्यूयॉर्क हार्ट एसोसिएशन। अगर पल्मोनरी रिस्क फैक्टर है तो आपको लिस्ट पता होना चाहिए पल्मोनरी रिस्क फैक्टर्स की, अपर एब्डोमिनल सर्जरी और उसका low albumin level, smoking, COPD, asthma, पाँच छः आपको पता होनी चाहिए पल्मोनरी रिस्क फैक्टर्स। इसी तरीके से सेरेब्रल रिस्क फैक्टर्स, अगर किसी पेशेंट को डायबिटीज़ है तो it's a cerebral risk factor. क्यों? क्योंकि इसके अंदर ट्रांजिएंट इस्कीमिक अटैक और स्ट्रोक होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि इसके अंदर सेरेब्रल वैस्कुलर डिजीज होने के चांसेस होते हैं, तो ये सेरेब्रल रिस्क फैक्टर हो गया ना। ये इस तरीके से आपने लिंक चीज़ों को आपस में देखें, ये चीज़ें लिखी नहीं होंगी किताब में, ये आपको अपना दिमाग इस्तेमाल करना है। एक diabetic patient is always a renal risk, क्योंकि डायबिटिक्स के अंदर रेटिना नेफ्रोपैथी हो सकती है। एक डायबिटिक पेशेंट है, उसकी स्पाइन सर्जरी होनी है, आपको वो एग्जामिनर नहीं बताएगा, आपने उसको बताना है कि डायबिटिक पेशेंट्स के अंदर नेफ्रो रेटिनोपैथी हो सकती है, तो हमने रूल आउट करना है कि इसके अंदर कोई रेटिनोपैथी अगर होगी, क्योंकि प्रोन पोजीशन में आप करेंगे तो प्रोन पोजीशन में ना सिर्फ उसकी इस्कीमिक ऑप्टिक न्यूरोपैथी हो सकती है, प्रोन पोजीशन में प्रेशर डायरेक्ट प्रेशर इफेक्ट भी आता है, प्लस स्पाइन सर्जरी के अंदर हाइपोटेंसिव एनेस्थीसिया भी सर्जन डिमांड करते हैं, प्लस मॉडर्न ट्रेंड्स में अक्सर ट्रांसएनेमिक एसिड की भी इन्फ्यूजन दी जा रही होती है। तो ये सारे फैक्टर्स मिक्स मिला के इस पेशेंट के अंदर पोस्ट ऑपरेटिव ट्रांजिएंट और परमानेंट ब्लाइंडनेस होने के चांसेस होंगे। तो आपने ये चीज़ को डॉक्यूमेंट करना है, ठीक है। ये मैंने आपको एक लिंक बता दिया है, एक डायबिटिक पेशेंट का प्रोन पोजीशन से मैंने आपको लिंक बता दिया है। तो ये वहां पर एग्जाम के अंदर पेशेंट की कैटेगरी, डिजीज और सर्जरी, इन तीनों की आपस में इंटरेक्शन जरूर है इंपॉर्टेंट। जब तक आप नहीं करेंगे एग्जाम के अंदर आप फंस जाएंगे, क्योंकि एग्जामिनर ने कोई ना कोई इसमें से कोई ना कोई एक पॉइंट निकाला हुआ होगा। तो अगर आप उनको एग्जाम, जब आपका वाइवा शुरू होता है और आप शुरू में ही उनको बता देंगे तो आपके लिए चीज़ों को पिक करना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो ये ये बेसिकली हर पेशेंट में देखें कि थ्रोम्बो एम्बोलिज्म का रिस्क तो नहीं है, पीओएनवी का रिस्क तो नहीं है, एस्पिरेशन का रिस्क तो नहीं है, कोई ऐसी कंडीशन तो नहीं है जिसमें हाइपोथर्मिया तो नहीं हो सकता। जैसे ये एक हाइपोथर्मिया का रिस्क है, यही टीयूआरपी, कि अगर उसमें कोल्ड फ्लूइड से इरिगेशन करेंगे तो पेशेंट हाइपोथर्मिया हो जाएगा, डिलीरियम के ज़्यादा चांसेस होंगे, in addition to whatever जो हो रहे हैं हो रहे हैं। इसी तरीके से लेप्रोटमी हो रही है तो उसके अंदर भी हाइपोथर्मिया के ज़्यादा चांसेस होंगे। तो आपको हर सर्जरी में आपने इन चीज़ों को पिक कर लेना है, ठीक है। अगर एक एल्डरली पेशेंट है तो वो भी आईवी कैनुलेशन की प्रॉब्लम है, एक ओबीज पेशेंट है वो भी आईवी कैनुलेशन की प्रॉब्लम है, एक न्यूनेट या प्रीमेच्योर पेशेंट है वो भी आईवी कैनुलेशन की प्रॉब्लम है, एक चबी बेबी है वो भी आईवी कैनुलेशन की प्रॉब्लम है। हर हर केस के अंदर निकाले मल्टी डिसिप्लिनरी टीम, हर केस के अंदर ये प्रैक्टिस करें आप, ये प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्योंकि वहां पर यही चीज में लोग फंसते हैं। मैं फेल हुआ हूँ एफ सी आई के वाइवे में कि मैंने क्योंकि कभी जिंदगी में किया ही नहीं, वॉन विलिब्रेंड डिजीज के पेशेंट को खुद ही दे रहा हूँ डेस्मोप्रेसिन, खुद ही उनको बता रहा हूँ कि ये दूंगा। एंड पे जब उठने लगा तो अम्मा ने मुझे, अम, गोरी अम्मा ने कहा मेरी तरफ यूं आंखों की तरफ के, would you like to consult a haematologist? मैंने करके यूं करके उनको देखा, मैंने कहा लो जी फेल हो गया, और फेल हो गया था। तो एक्चुअली मल्टी डिसिप्लिनरी टीम हर पेशेंट के अंदर देखें, जैसे अगर एक पेशेंट को प्लेसेंटा प्रीविया है तो आपको मल्टी डिसिप्लिनरी टीम पता चल जानी चाहिए प्लेसेंटा प्रीविया क्रीटा में कि इसमें यूरोलॉजिस्ट भी होगा, इसमें इंटरवेंशन रेडियोलॉजिस्ट भी होगा, इसके अंदर जनरल सर्जन भी होगा, इसके अंदर आईसीयू भी होगा, न्यूरोटोलॉजिस्ट भी होगा। इसी तरह आप हर हर के अंदर घुसाएं, सोचें कि कौन कौन सी टीम से होंगी। एक पॉलीट्रॉमा का पेशेंट है तो आपने उसमें बताना है कि उसके अंदर ट्रॉमा ट्रॉमा से रिलेटेड तमाम ऑर्थोपेडिक की टीम हो गई, उसके अंदर रेडियोलॉजी का हो गया, फास्ट स्कैन होगा, उसके अंदर आपकी जो है वो न्यूरो की टीम हो गई आपने। तो बेसिकली हर सर्ज ये ये जो मैंने लिखे हुए ना, ये ये मैंने अपने तौर पे सोच सोच के लिखे हुए हैं, लेकिन यकीन कीजिए आप ये ट्राई कर लें, प्रैक्टिस कर लें इसकी। आ, वो कहते हैं शर्तिया मिट्ठे, मज़ा ना आए तो पैसे वापस, मैं यही कह सकता हूँ, क्योंकि ये चीज़ें वो हैं जो एग्जाम्स में आपको फेल कराती हैं या पास कराती हैं। हर के अंदर आपने रीजंस निकालनी है, हर के अंदर ये करनी है, ठीक है। तो I think it's it's enough for today. आप लोगों के कीमती टाइम देने का बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि मैं तो उम्मीद में मैं बैठा होता हूँ कि कोई अ, कोई मैं तो लंगर खोल के बैठा होता हूँ, आप लोग मसरूफ़ लोग हैं, छोटे मोटे हम हमारी बात सुनने के लिए आपको पास टाइम ही नहीं होता। बड़े बड़े बड़ी बड़ी चीज़ें, बड़ी बड़ी प्रेजेंटेशंस, बड़े बड़े टॉपिक, बड़ी बड़ी मुश्किल मुश्किल चीज़ें। और एक मुझे एक और बदनाम किया हुआ है, जीशान भाई डांटते रहते हैं, भाई मैं नहीं डांट रहा। अगर मैं इस वक्त आप लोगों को ये मीठी मीठी आप लोगों की क्लास नहीं लूंगा तो नुकसान किसको होगा? ये मोहम्मद जान आया हुआ है ना, मोहम्मद जान ने मेरे से बहुत मीठी मीठी मेरी, मैंने इससे, इसने मेरे, मैंने इससे इसकी क्लास ली है, लेकिन इसको खुद फायदा होगा। जीशान अहमद चट्ठा साहब को देख लो, ये हमें इज्जत दे रहे हैं। जीशान, जीशान को पता है कि जीशान ने मेरे से कितनी डांटें खाई हुई, ठीक है।
हाँ सर, मैं तो इन लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग ना Anesthesia Knowledge का जो यूट्यूब चैनल है उसकी 2019, 20 और 21 की वीडियोस देखें, जो उस वक्त के सेशंस हुए हुए हैं ना, चंद एक देख लें, उससे आप लोगों को आइडिया हो जाएगा कि हम्म,
और आप यकीन करो, हाँ नहीं वही जीशान जो बता रहा है ना, मैं आपको बताऊं, देखो लोग ये समझते हैं कि मुझे कोई इससे फायदा है, अल्लाह जानता है ना तो मैंने इससे कोई पैसे कमाने, ना मेरा ये मोनिटाइज चैनल है भाई, मुझे कोई फायदा नहीं है, कोई एक देखे कोई ना देखे, I don't care. लेकिन मुझे सिर्फ अफसोस होता है जब लोग फेल हो जाते हैं, या जब मैं किसी F C P S पास या M C P S पास बंदे को भी मैं जब बेसिक गलतियां करते देखता हूँ तो मुझे दुख होता है। That's the only thing. मैंने ये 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 जो सारी चीज़ें जमा की हुई हैं ये आप लोगों के लिए, क्योंकि सुनने में टाइम तो लगेगा, जाहिर बात है, लेकिन पचहत्तर दफ़ा पढ़ने से और पचहत्तर दफ़ा फेल होने से बेहतर है कि बंदा सुन ले, ठीक है। यहाँ पे आपको बहुत काम की चीज़ें मिलेंगी।
देखिए वाइवा सिर्फ सिर्फ नॉलेज आपके पास होगा तो आपका वाइवा पास नहीं होता। Viva is 50% knowledge and 50% how to present that knowledge. ये जो पुराने वो सेशंस में आपको कह रहा हूँ ना 2019-20 के, बेसिकली उस वक्त सर ने बड़ी डिटेल में एक एक टॉपिक के ऊपर डिस्कशन की हुई है। आपको एक आइडिया हो जाता है कि भाई इस तरह का क्वेश्चन आता है तो उसका आंसर कैसे आर्टिकुलेट करें और किन वर्ड्स में बताएं तो एग्जामिनर खुश होकर उस आंसर को एक्सेप्ट कर लेगा फौरन।
वो असल में वो सारे टॉपिक्स किए मैं तो मेरा दिल ही नहीं चाहता, अब मैं बिल्कुल मैं वेला हो गया हूँ मैं, क्योंकि ये लोग, इन लोगों के पास इंटरेस्ट ही नहीं होता, फिर मेरा भी इंटरेस्ट खत्म हो गया। लेकिन ये सारे टॉपिक्स हम लोगों ने डिस्कस किए में एक एक अलग अलग, बहुत कम टॉपिक्स ऐसे हैं जो मैंने नहीं कवर किए हुए, एयरवे से लेके रीजनल। अब ये ये जो रीजनल वाला है, ये जो अभी अभी जिस पे फंस रही थी ये ये रूट वैल्यू, ये अलग अलग हम लोगों ने अलग अलग डिस्कस किया था कि सरकमसीजन है, नी सर्जरी है, हिप सर्जरी है, उसके बाद ये फैंटम लिम्ब पेन है, बहुत सारे टॉपिक्स हम लोगों ने इसमें किए थे अलग अलग, ठीक है। अब जीशान मुझे कहता है कि तरतीब से इसको करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता। अब आपको पता है, मैं आप लोग मेरे लिए दुआ भी करें, मुझे पिछले एक महीने से यूवीआइटिस हुआ है, तो मुझे ब्लरिंग हो रही है विजन में, मुझे प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन लेकिन अपनी तरफ से मुझे जब भी मैं कोशिश करता हूँ जितना टाइम निकला है तो मेरा, देखें मैं तो आप लोगों का वेल विशर हूँ, मेरा मकसद आप लोगों को इस मुसीबत से निकालना है, क्योंकि मैं पाकिस्तान के सिस्टम पे सुबह दोपहर शाम रात लानत भेजता हूँ, क्योंकि हमारे मुल्क में कोई ट्रेनिंग नहीं है, हमारे मुल्क में कोई एग्जाम, एग्ज़ाम हमारा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का है और ट्रेनिंग हमारी अफ्रीकन स्टैंडर्ड की भी नहीं है, ठीक है। तो इस बातों को सुन के मेरे जो सीनियर्स हैं वो नाराज़ हो जाते हैं कि जी ये तो बड़े हमारे यहीं से निकल के हमसे ही बातें कर रहे हैं। मैं जबकि ये बात मैं रिफ्यूज़ करता हूँ, मैं, मैं मैंने जो कुछ सीखा है मैंने मुल्क से बाहर आके सीखा है, या मैंने पाकिस्तान में प्राइवेट हॉस्पिटल प्राइवेट सेटअप में सीखा है। मैं मैं नहीं समझता कि हमारा सिस्टम ऐसा है कि हमें कोई सिखाता है, और यही वजह है कि आप लोगों को प्रॉब्लम होती है। आप लोगों को एग्जाम के अंदर बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें होती हैं एज़ कंपेयर टू आप लोगों को किताब पकड़ा दी जाती है कि मॉर्गन पढ़ते जाओ, एंड पे बंदा कहता है कि मॉर्गन तो समझ तो आती नहीं है, या तो कुछ रहता नहीं है, फिर प्रॉब्लम होती है। फिर जो अबव एवरेज स्टूडेंट होता है वो इन सारी चीज़ों से ओवरकम कर लेता है, और जो एवरेज स्टूडेंट होता है वो मेरी तरह वो जलील होता है, वो जलील हो हो के हो हो के हो हो के इतना जलील होता है कि वो फिर उसको जलील होना ही उसको भूल जाता है, ठीक है। तो वो <laughs> ये है सारी कहानी, ठीक है। जीशान ने बहुत अच्छी मेहनत की हुई है।
सर अगर ट्रेनिंग के स्टार्ट में जूलियन बार्कर और ये आर्टिकल्स वगैरह अगर स्टार्ट ऑफ ट्रेनिंग में स्टार्ट कर लिए जाए ना, तो आपकी ट्रेनिंग भी बहुत अच्छी हो जाएगी, क्योंकि आपको सारी चीजें पता होंगी कि जी इस केस में देखना क्या क्या है। लिटरली जब मैंने ट्रेनिंग खत्म की थी और जब एग्जाम की तैयारी शुरू की थी, ये सर जीशान, डॉक्टर फहद और इन लोगों ने जब गाइड करना शुरू किया कि क्या कुछ है, तो मतलब I was of the opinion कि भाई नाइन्टी परसेंट तो अभी तक आता ही नहीं है, अभी तक तो सिर्फ टेन परसेंट सीखा है ट्रेनिंग के एंड पे।
हम्म। तो बहरहाल ये कि कुछ स्टूडेंट्स बहुत अच्छे जवाब देते हैं, अस्मा ने बहुत अच्छे आंसर्स दिए हैं, इकरा निकरा ने भी अच्छे दिए हैं, मोहम्मद जान तो खैर घूंघट में रहता है, और एक और कौन बंदा आया था, ये जीनी पता नहीं कौन है, आपने भी एक दो बातें बोली हैं, सही बोला। देखिए जितना बोलेंगे उतना फ़ायदा होगा, ठीक है। तो आप लोगों के लिए मैं किसी भी वक्त कोई भी चीज़ आपने पूछनी है आने वाले दिनों में, मैं आपको सिर्फ यही आखिरी बस मैं बात कर रहा हूँ, बहुत देर हो गई है, प्लीज़ बोलने की प्रैक्टिस करें, और बोलें वो उतना बोलें कि जितना आप बोल वहाँ पर पाँच मिनट के अंदर आप टेबल वाइवे में बोल सकते हैं, और पंद्रह मिनट के अंदर आप लॉन्ग केस में बोल सकते हैं। इससे ज़्यादा अगर आप याद करने की या इससे ज़्यादा रिसर्च करने की कोशिश करेंगे तो आप जल के भस्म हो जाएंगे। और वहाँ पर सारे लोग गलत बयानी से काम लेते हैं वहाँ पर, और पता भी नहीं होता किसी को। जो नए पास हुए हुए होते हैं वो एक कोई बात याद आ जाती है, वो वो बता के उसकी कहानियाँ सुना रहे होते हैं कि जी ये मेरे से पूछा था और ये मैंने बताया था तो मैं पास हूँ। ऐसी बात नहीं होती, पूरे का पूरा वाइवा होता है। मुझसे एक दफ़ा पूछा था, मैं सबको बार बार याद करके बताता हूँ कि आइस पैक टेस्ट क्या होता है। अब मैं बाहर जाके बहुत आराम से कह सकता था कि भाई मेरे से तो आइस पैक टेस्ट पूछा था, मुझे नहीं आता था और मैं फेल हो गया। हालांकि आइस पैक टेस्ट बेचारा मिस्कीन था, उसकी वजह से नहीं मैं फे, फेल हुआ था। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह लेजर सर्जरी बगैर एंडोट्रेकियल ट्यूब के की थी, मैंने उसका एयरवे फाड़ दिया था, इसलिए मैं फेल हुआ था। तो बहुत कम लोगों के अंदर ये मॉरल करेज होती है कि वो बाहर जाके सच बात बताएं, वो पता नहीं क्या क्या आके कहानियां बता रहे होते हैं, तो उनसे बचें।
लॉजिक पे चलें, बड़ी बड़ी चीज़ों को पहले करें, वहाँ पर अपने आप को कॉन्फिडेंस से अपने आप को वहाँ पे प्रेजेंट करें। और इसीलिए मैं कहूँगा कि पहले आंसर्स प्रिपेयर कर लें, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों के आने का, खासतौर पे जीशान आपका बहुत शुक्रिया। और आ, आगे आने वाले दिनों में जिसने भी जो भी चीज़ पूछनी है, I am available twenty four seven, just drop a message to me. Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम।
Thank you sir.